आमर खान की फिल्म ठग्स ओफ हिंदोस्तान की शूटिंग पर काले बादल मंडरा रहे हैं तब ही तो फिल्म की शूटिंग को रोग दिया गया है दरसल फिल्म की शूटिंग में अडंगा बारिश की वज़े से पढ़ रहा है शूत्रों की माने तो फिल्म की शूटिंग माल्टा में चल रही है और बारिश की वज़े से इसे अभी बंद करना पड़ गया है कुछ दिनों पहले अमिताब बच्चन भी फिल्म की शूटिंग के लिए माल्टा गए थे ये आमर खान और अमिताब बच्चन की साथ में पहली फिल्म है मूवी की कहानी की बात करें तो ये चार लूटेरों आमर खान, अमिताब बच्चन, फातिमा सनाशेक और केटरीना कैफ पर बनी हुई कहानी है इस फिल्म को यश्राज बैनर की अब तक की सबसे जादा बजट वाली फिल्म कहा जा रहा है वेल फिल्म को 2018 की दिवाली के आसपास रिलीस करने की बात की जा रही है लेकिन अगर फिल्म का शूट ऐसे ही कैंसल होता रहा तो फिल्म की रिलीस डेट चेंज होगी या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा NMF News की रिपोर्ट